आइए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग दृष्टि के UPPCS test series number 14 को शुरू करते हैं। इस बार का यह test series current affairs based है। इसमें यूपीपीसीएस संबंधित जितने महत्वपूर्ण current affairs के प्रश्न हैं वे सभी कवर किए गए हैं। आप सभी के लिए ये काफ़ी महत्वपूर्ण टेस्ट सीरीज सिद्ध हो सकता है, क्योंकि आप सभी अभी तक current affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट करंट हैं वे सभी कवर किए होंगे। तो एक बार इस टेस्ट सीरीज को देख के आप अपने करंट को और अच्छा बना सकते हैं। ये वीडियो लंबा हो सकता है, उसके लिए आप वीडियो को स्पीड में 1.5 के स्पीड से भी देख सकते हैं, जिससे आपको कम समय में इस वीडियो को कवर कर सकते हैं और इस टेस्ट सीरीज से जितने महत्वपूर्ण करंट के प्रश्न हैं उसको टैकल कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए दोस्तों हम लोग इसे शुरू करते हैं और फटाफट इसके प्रश्नों पे आते हैं। समय बहुत कम है, इसलिए हम लोग आइए सीधे प्रश्नों पे इसके चलते हैं। ठीक, चलिए पहला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से किस अधिनियम के अनुसार एक उम्मीदवार अधिकतम दो निर्वाचन क्षेत्रों से चुनाव लड़ सकता है? तो यह जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 के तहत। देखिए दोस्तों, हाल ही में सर्वोच्च न्यायालय ने आम अथवा विधानसभा चुनाव में उम्मीदवारों को एक से अधिक निर्वाचन क्षेत्रों से लड़ने से प्रतिबंधित करने की एक याचिका को खारिज कर दी है। ठीक है, इसलिए यह प्रश्न चर्चा में है, तो ध्यान रखिएगा, जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 के तहत एक उम्मीदवार अधिकतम दो निर्वाचन क्षेत्रों से चुनाव लड़ सकता है। ठीक, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। भारत प्रवाह इंडिया अलांग इट्स सोर्स पहल शुरू की गई थी, तो किसके द्वारा यह पहल शुरू की गई थी? तो यह पहल पत्तन पोत परिवहन और जलमार्ग मंत्रालय के द्वारा शुरू की गई थी। ठीक है, आइए अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से किन्हें भारत का नया औषधि महानियंत्रक नियुक्त किया गया है? तो राजीव रघुवंशी को। ठीक है, राजीव रघुवंशी को नया औषधि महानियंत्रक नियुक्त किया गया है। राजीव रघुवंशी दोस्तों ये उत्तर प्रदेश के बलिया जिले से बिलोंग करते हैं, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान रखिएगा। इसके पहले औषधि महानियंत्रक कौन थे? तो डॉक्टर बीजी सोमानी थे। ठीक है, जिसके स्थान पे इस समय राजीव रघुवंशी औषधि महानियंत्रक नियुक्त किए गए हैं। भारत का नया औषधि महानियंत्रक राजीव रघुवंशी बने हैं। चलिए अगला देखते हैं। राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? देखिए, राष्ट्रीय जनजाति आयोग की बात करें तो इसकी स्थापना 2005 में की गई थी। तो देखिए, इसकी स्थापना 2005 में नहीं 2004 में की गई थी। ठीक है, इसलिए यह कथन गलत हो जाएगा। वहीं दूसरा कथन दिया गया है कि संविधान के अनुच्छेद 338 ए के प्रावधान राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग से संबंधित है, तो यह बिल्कुल सही है। ठीक है, राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग की बात करें दोस्तों तो संविधान के अनुच्छेद 338 ए के तहत राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग एक संवैधानिक निकाय है। कैसा निकाय? तो संवैधानिक निकाय है। ठीक है, जिसकी स्थापना 2004 में की गई है। तो इसमें देखेंगे सही उत्तर का चयन करना है, तो इसका राइट ऑप्शन सी हो जाएगा, केवल कथन दो सही है। ठीक है, आइए प्रश्न संख्या 5 देखते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सी रिपोर्ट गैर सरकारी संगठन प्रथम द्वारा जारी की जाती है? तो देखिए, गैर सरकारी संगठन प्रथम द्वारा कौन सी रिपोर्ट जारी की जाती है? तो यह शिक्षा की वार्षिक स्थिति रिपोर्ट जारी की जाती है। ठीक है, शिक्षा की वार्षिक स्थिति रिपोर्ट यह गैर सरकारी संगठन प्रथम द्वारा जारी की जाती है, जो शिक्षा पर महामारी के प्रभाव पर प्रकाश डालती है। और शिक्षा की वार्षिक स्थिति रिपोर्ट भारत के सभी ग्रामीण जिलों में वर्ष 2005 से प्रत्येक वर्ष, ठीक है, प्रत्येक वर्ष आयोजित किया जाता है। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। मल्टी सुपर स्पेशलिटी मिलिट्री अस्पताल किस शहर में बनाया जाएगा? तो देखिए, यह उत्तर प्रदेश के मेरठ और लखनऊ में बनाया जाएगा। इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा। ठीक है, मल्टी सुपर स्पेशलिटी मिलिट्री अस्पताल उत्तर प्रदेश के मेरठ और लखनऊ जिले में बनाया जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किस मंत्रालय ने शिकायत अपील समिति पोर्टल लॉन्च किया था? तो यह इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के द्वारा शिकायत अपील समिति पोर्टल लॉन्च किया गया था। चलिए अगला देखते हैं। गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस शुरू किया गया था, तो किसके द्वारा यह शुरू किया गया था? तो यह वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के द्वारा, ठीक है, गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया था। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। भारत के चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस के मुख्य अतिथि कौन थे? तो भारत के चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस के मुख्य अतिथि अब्देल फतह अल सिसी थे। अब्देल फतह अल सिसी ये मिस्र के राष्ट्रपति थे, ठीक है, इसे ध्यान रखिएगा। चलिए अगला देखते हैं। इंडो इजराइल ट्रामा कोर्स कहाँ आयोजित किया गया था? तो यह बनारस हिंदू विश्वविद्यालय ट्रामा सेंटर में आयोजित किया गया था। इंडो इजराइल ट्रामा कोर्स ये बनारस हिंदू विश्वविद्यालय ट्रामा सेंटर में आयोजित किया गया था। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय ट्रामा सेंटर यह वाराणसी में स्थित है। ठीक है, आइए अगला देखते हैं। आर्य महिला समाज की स्थापना की गई थी, तो आर्य महिला समाज की स्थापना पंडित रमाबाई सरस्वती द्वारा की गई थी। क्रोनी कैपिटलिज्म इंडेक्स प्रकाशित किया गया था, तो किसके द्वारा यह इंडेक्स प्रकाशित किया गया था? तो द इकोनॉमिस्ट के द्वारा। Crony capitalism index the Economist के द्वारा प्रकाशित किया गया था और 2021 में यह इंडेक्स प्रकाशित, दो हज़ार एक, दो हज़ार इक्कीस होगा, यहाँ ध्यान रखिएगा, 2021 में यह रिपोर्ट प्रकाशित किया गया था जिसमें भारत सातवें स्थान पर था। ठीक है, इसे ध्यान रखिएगा। चलिए अगला देखते हैं। सुजाक है एक प्रकार का, तो सुजाक किस प्रकार का है यह? तो यह एक रोग है। सुजाक एक प्रकार का रोग है। सुजाक की बात करें दोस्तों तो यह एक प्रकार का यौन संचारित रोग है जो निसेरिया गोनोरिया नामक जीवाणु के कारण होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। उत्तर प्रदेश ने निम्नलिखित में से किस राज्य के साथ विद्युत बैंकिंग के लिए समझौता किया है? तो यह जम्मू कश्मीर और तमिलनाडु के साथ, इन दोनों राज्यों के साथ उत्तर प्रदेश ने विद्युत बैंकिंग के लिए समझौता किया है। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। निम्नलिखित में से किस राज्य में विश्व का पहला 200 मीटर लंबा बैम्बू क्रैश बैरियर जिसका नाम बाहुबली है कहाँ पे स्थापित किया गया है? तो यह महाराष्ट्र में स्थापित किया गया है। ठीक है, विश्व का पहला 200 मीटर लंबा बैम्बू क्रैश बैरियर जिसका नाम बाहुबली है ये महाराष्ट्र में स्थापित किया गया है। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। प्राथमिक कृषि ऋण समिति के संबंध में निम्नलिखित में कथनों पर विचार कीजिए। प्राथमिक कृषि ऋण समिति की बात करें दोस्तों तो इसका नेतृत्व राज्य सरकारी बैंक द्वारा किया जाता है, तो यह बिल्कुल सही है। यह किसानों को अल्पकालिक और मध्यम अवधि के ऋण, कृषि ऋण प्रदान करता है, तो यह भी कथन सही है। और पहले प्राथमिक कृषि ऋण समिति का निर्माण वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में किया गया था, तो ध्यान रखिएगा इसका निर्माण वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे नहीं, वर्ष 1904 में किया गया था। पहले प्राथमिक कृषि ऋण समिति का निर्माण वर्ष 1904 में किया गया था, इसलिए पहला कथन, तीसरा कथन गलत हो जाएगा। वहीं चौथा कथन दिया गया है पूर्वोत्तर क्षेत्रों में इसका कवरेज सबसे अधिक है, तो पूर्वोत्तर क्षेत्रों में इसका कवरेज बहुत कम है, सबसे अधिक नहीं होगा, बहुत कम है। ठीक है, इसलिए ये भी कथन गलत हो जाएगा। तो इसमें पूछा है कौन सा कथन सही है, तो पहला और दूसरा कथन सही, इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। हाल ही में विश्व आर्थिक मंच ने चौथी औद्योगिक क्रांति के लिए अपना केंद्र स्थापित करने के लिए निम्नलिखित में से किस शहर का चयन किया है? तो यह हैदराबाद का, तेलंगाना के तेलंगाना राज्य के हैदराबाद शहर का चयन किया है। विश्व आर्थिक मंच ने औद्योगिक क्रांति के लिए हैदराबाद शहर में स्थापित करने के लिए इसका चयन किया है। निम्नलिखित में से किस राज्य की तर्ज पर उत्तर प्रदेश में कृषि सर्वेक्षण किया जाएगा? तो यह कर्नाटक राज्य के, ठीक है, उत्तर प्रदेश में कर्नाटक राज्य की तर्ज पर कृषि सर्वेक्षण किया जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। निम्नलिखित में से किस भारतीय नौसेना के जहाज ने अंतर्राष्ट्रीय समुद्री अभ्यास कटलैस एक्सप्रेस 2023 में भाग लिया है? तो इसमें आईएनएस त्रिकंद ने भाग लिया है। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय समुद्री अभ्यास कटलैस एक्सप्रेस 2023 की बात करें तो विश्व के सबसे बड़े बहुराष्ट्रीय समुद्री अभ्यासों में से एक है और यह भारतीय नौसेना की पहली आईएमएस सहभागिता है। ठीक है, जिसमें किसने भाग लिया है? तो आईएनएस त्रिकंद ने। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? पहला कथन दिया गया है कि यह लघु व्यवसायिक व्यवसाय उद्यमों के लिए पाँच लाख तक संपार्श्विक मुक्त संस्थागत ऋण प्रदान करता है, तो यह पाँच लाख तक नहीं दोस्तों, यह दस लाख रुपए तक संपार्श्विक मुक्त संस्थागत ऋण प्रदान करता है, इसलिए पहला कथन गलत हो जाएगा। वहीं दूसरा कथन दिया गया है कि गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियों को ऋण देने वाली सदस्य संस्थाओं से बाहर रखा गया है, तो क्या प्रधानमंत्री मुद्रा योजना को गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियों को ऋण देने वाली सदस्य संस्थाओं से बाहर रखा गया है? तो ये भी कथन गलत हो जाएगा, क्योंकि यह ऋण देने वाली सदस्य संस्थाओं यानी अनुसूचित वाणिज्यिक बैंकों, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों, गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियों और सूक्ष्म वित्तीय संस्थाओं द्वारा प्रदान किया जाता है। ठीक है, इससे बाहर नहीं किया गया है। ठीक, इसलिए इसका दोनों कथन गलत है, इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा शुरू की गई व्यापक योजना रिप्लेस संबंधित है। तो रिप्लेस किससे संबंधित है? तो यह ट्रांस फैटी एसिड से संबंधित है। ठीक है, अपशिष्ट से कोयला निर्मित करने वाले भारत के पहले संयंत्र का निर्माण कहाँ किया जा रहा है? तो इसका निर्माण वाराणसी में किया जा रहा है। ठीक है, अपशिष्ट से कोयला निर्माण करने वाले भारत के पहले संयंत्र का निर्माण वाराणसी में किया जा रहा है। और अगला प्रश्न देखते हैं, फ्रिनजेक्स 2023 भारत और किस देश के बीच पहला संयुक्त सैन्य अभ्यास है? तो यह भारत और फ्रांस के बीच है। ठीक है, यह अभ्यास भारत और फ्रांस के बीच पहला संयुक्त सैन्य अभ्यास है। यह अभ्यास केरल के तिरुवनंतपुरम में आयोजित किया जाने वाला पहला संयुक्त सैन्य अभ्यास है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। सूची एक को सूची दो से यहाँ पे सुमेलित करना है। यहाँ पे डिजिटल पहल और उससे संबद्ध क्षेत्र को देखना है। आइए देखते हैं। भाषणी डिजिटल पहल यह भाषा अनुदान प्लेटफॉर्म है और जेनेसिस ये स्टार्टअप प्लेटफॉर्म है और मेरी पहचान यह एक नागरिक लॉगिन है। ठीक है, मेघराज की बात करें तो ये क्लाउड कंप्यूटिंग है। ठीक है, इसके क्रम को देखेंगे तो इसका राइट ऑप्शन बी सही हो जाएगा। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। भार ओएस के द्वारा विकसित एक स्वदेशी मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो किसके द्वारा विकसित यह एक मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम है? तो आईआईटी मद्रास के द्वारा विकसित है। ठीक है, आईआईटी मद्रास द्वारा समर्पित समर्थित एक स्टार्टअप ने स्वदेशी मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम भार ओएस विकसित किया है। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन देश में अधिकतम बिजली उपभोक्ता वाला राज्य बन गया है? तो यह उत्तर प्रदेश बना है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, भारत में अधिकतम बिजली उपभोक्ता वाला राज्य उत्तर प्रदेश बना है। वहीं दूसरे स्थान पे महाराष्ट्र है और तीसरे पे तमिलनाडु है। सबसे ज़्यादा बिजली उपभोग वाला राज्य इस समय उत्तर प्रदेश है। चलिए अगला देखते हैं। अट्टुकल पोंगल उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? तो अट्टुकल पोंगल उत्सव ये केरल राज्य में मनाया जाता है। ठीक है, अट्टुकल पोंगल उत्सव केरल राज्य में मनाया जाता है। चलिए अगला देखते हैं। कौन सा देश वर्ष 2022 में प्रेषण का सबसे बड़ा प्राप्तकर्ता है? तो यह भारत है। भारत वर्ष 2022 में 22 में 100 बिलियन, कितना? तो 100 बिलियन डॉलर प्राप्त करने वाला दुनिया में प्रेषण का सबसे बड़ा प्राप्तकर्ता देश बन गया है। ठीक है, ये प्रेषण क्या होता है? तो ध्यान रखिएगा, प्रेषण यह किसी देश से प्रायः किसी दूसरे देश में भेजा गया धन होता है। ठीक है, जिसमें भारत सबसे अधिक धन भेजने वाला देश बन गया है। इसे ध्यान रखिएगा, प्रेषण का सबसे बड़ा प्राप्तकर्ता देश भारत है इसमें। अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से किसने डॉपलर वेदर रडार सिस्टम का उद्घाटन किया है? तो इसका उद्घाटन पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय ने किया है। पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के अनुसार डॉपलर वेदर रडार सिस्टम का उद्घाटन जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश में किया गया है।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं। सांसद खेल महाकुंभ 2022-23 का दूसरा चरण निम्नलिखित में से किस जिले में आयोजित किया गया था? तो यह उत्तर प्रदेश के बस्ती जिले में, ठीक है। सांसद खेल महाकुंभ 2022-23 का दूसरा चरण उत्तर प्रदेश के बस्ती जिले में आयोजित किया गया था, ठीक है। चलिए, क्वाड लीडर समिट 2023 की मेजबानी किस देश द्वारा की जाएगी? तो इसकी मेजबानी ऑस्ट्रेलिया द्वारा की जाएगी, ठीक है। क्वाड लीडर समिट 2023 की मेजबानी ऑस्ट्रेलिया की, ऑस्ट्रेलिया द्वारा की जाएगी। क्वाड की बात करें दोस्तों तो क्वाड यह चार लोकतांत्रिक का, लोकतंत्रों का समूह है जिसमें भारत, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका और जापान स्थित है, ठीक है, इसे ध्यान रखिएगा। चलिए अगला देखते हैं। केंद्रीय बजट 2023-24 के अनुसार नई कर व्यवस्था छूट की सीमा को बढ़ा दिया गया है। तो कितना कर दिया गया है बढ़ाकर? तो सात लाख रुपए, ठीक है। नई कर व्यवस्था के तहत कर में कर की सीमा को पाँच लाख रुपए से कितने, तो इसे भी ध्यान रखिएगा, पाँच लाख रुपए से बढ़ाकर सात लाख रुपए किया गया है, ठीक है। केंद्रीय बजट 2023-24 के अनुसार नई कर व्यवस्था में कर छूट की सीमा पाँच लाख रुपए से बढ़ाकर सात लाख रुपए कर दिया गया है। चलिए अगला देखते हैं। न्यूरोमॉर्फिक कंप्यूटिंग विकसित किया गया है, तो किसके द्वारा न्यूरोमॉर्फिक कंप्यूटिंग विकसित किया गया है? तो यह जवाहरलाल नेहरू उन्नत वैज्ञानिक शोध केंद्र के द्वारा, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। निम्नलिखित में से किस राजवंश ने कालिंजर किले का निर्माण किया था? तो यह चंदेल वंशों ने, चंदेल वंशों के द्वारा कालिंजर किले का निर्माण किया गया था। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन दैट इज इसरो के अवलोकन के अनुसार उत्तराखंड के निम्नलिखित जिलों में से कौन सा देश में सबसे अधिक भूस्खलन प्रवाह जिला बना है? तो यह रुद्रप्रयाग और टिहरी गढ़वाल, ये दोनों उत्तराखंड के जिले देश में सबसे अधिक भूस्खलन प्रवाह जिला बने हैं। इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए, भारत के कृषि निर्यात के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो पहला कथन है कि इसमें चावल और चीनी दो प्रमुख योगदान करता हैं। तो कृषि निर्यात में भारत में चावल और चीनी दो प्रमुख योगदान करता है, तो यह बिल्कुल सही है। वहीं दूसरा कथन है कि यह वर्ष 2015-16 से 2021-22 तक लगातार बढ़ रहा है। तो क्या निर्यात 2015-16 से 2021-22 तक लगातार बढ़ा है? तो ये लगातार बढ़ा नहीं है, इसमें कमी आई है, ठीक है। यहाँ पे कमी होगा, बढ़ेगा नहीं, ठीक है। कृषि निर्यात में 2015-16 से 2021-22 में कमी आई है, इसलिए दूसरा कथन गलत हो जाएगा। इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा, केवल कथन एक सही है, ठीक है।
सांख्य सागर झील निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो सांख्य सागर झील ये मध्य प्रदेश में स्थित है। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। निम्नलिखित में से किसने विश्व भारती विश्वविद्यालय की स्थापना की थी? तो विश्व भारती विश्वविद्यालय की स्थापना रविन्द्रनाथ टैगोर ने की थी। इसकी स्थापना कब की थी? तो 1921 में। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। स्क्रब टाइफस एक जानलेवा संक्रमण है तथा यह किसके कारण होता है? तो स्क्रब टाइफस यह जीवाणुओं के कारण होता है। ठीक है, जो एक जानलेवा संक्रमण है। निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यास भारत और फ्रांस के मध्य हुआ है? तो शक्ति, वरुण, गरुड़, उपयुक्त सभी ये भारत और फ्रांस के मध्य आयोजित होता है। ठीक है, निम्नलिखित में से किस भारतीय सेना द्वारा ऑप्स अलर्ट अभ्यास आयोजित किया गया था? तो देखिए, ऑप्स अलर्ट अभ्यास यह सीमा सुरक्षा बल के द्वारा आयोजित किया गया था। आइए अगला देखते हैं। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? तो यहाँ जो सुमेलित नहीं उसे देखना है, या हाथी रिजर्व और उसके राज्य को बताना है। आइए देखते हैं। बादल खोल तमोर पिंगला हाथी अभ्यारण्य ये छत्तीसगढ़ में स्थित है, तो बिल्कुल सही है। सिंहभूमि हाथी अभ्यारण्य झारखंड में स्थित है। सिंगफन हाथी अभ्यारण्य ये नागालैंड में स्थित है। मयूर झरना ये हाथी अभ्यारण्य ओडिशा में नहीं स्थित है, यह पश्चिम बंगाल वेस्ट बंगाल में स्थित है। ठीक है, वेस्ट बंगाल में स्थित है, इसलिए डी वाला ऑप्शन गलत हो जाएगा। इसमें पूछ रहा है कौन सुमेलित नहीं है, तो इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा। मयूर मयूर झरना हाथी अभ्यारण्य ये पश्चिम बंगाल में स्थित है, न कि उड़ीसा में। ठीक, चलिए अगला देखते हैं। चीन सीमा के पास लद्दाख में एक स्वतंत्र फील्ड यूनिट का कार्यभार संभालने वाली पहली महिला अधिकारी कौन है? तो ये गीता राणा है। ठीक है, गीता राणा पहली महिला अधिकारी हैं। लामो द्वीप समूह किसके पूर्व तट पर स्थित है? तो लामो द्वीप समूह ये केन्या के पूर्वी तट पर स्थित है। ठीक है, निम्नलिखित में से किस राज्य के आपदा प्रबंधन प्राधिकरण को सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है? तो यह ओडिशा के, ठीक है, ओडिशा राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण और लुंगलेई फायर स्टेशन मिजोरम को प्रदान किया गया है। ठीक है, सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंध पुरस्कार 2023 ये ओडिशा राज्य आपदा प्रबंध प्राधिकरण और लुंगलेई फायर स्टेशन मिजोरम को प्रदान किया गया है। चलिए अगला देखते हैं। अक्षय ऊर्जा स्थापित क्षमता के संबंध में भारत का वैश्विक स्थान क्या है? तो भारत का वैश्विक स्थान चौथा है। ठीक है, अक्षय ऊर्जा स्थापित करने की क्षमता में भारत विश्व में चौथे स्थान पर है।
अगला देखते हैं, नासा ने multi angle imager aerosol mission launch करने के लिए किस देश के साथ साझेदारी की है? तो नासा ने इटली के साथ, इटली के साथ aerospace multi angle imager aerosols mission launch करने के लिए साझेदारी की है। ठीक है, तो किसके साथ नासा ने साझेदारी की है? तो इटली के साथ। चलिए अगला देखते हैं, मंगोलिया के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो आइए देखते हैं, यह पश्चिमी, पश्चिम एशिया का एक स्थलरुद्ध देश है। तो देखिए मंगोलिया पश्चिम एशिया का नहीं, ये पूर्व और मध्य एशिया में स्थित एक स्थलरुद्ध देश है, इसलिए पहला कथन गलत हो जाएगा। यह दुनिया का सबसे कम आबादी वाला देश है, तो यह बिल्कुल सही है। और इसे अनंत नीले आकाश की भूमि अर्थात land of internal blue sky के रूप में जाना जाता है, तो ये भी कथन सही है। यह रूस के साथ नोमेडिक एलिफेंट अभ्यास आयोजित करता है, तो यह रूस के साथ नहीं भारत के साथ करता है। मंगोलिया भारत के साथ नोमेडिक एलिफेंट अभ्यास आयोजित करता है, इसलिए ये भी कथन गलत हो जाएगा। इसमें पूछा है कौन सा कथन सही है, तो इसमें दूसरा और तीसरा कथन सही है, इसका राइट ऑप्शन बी सही हो जाएगा। ठीक है, आइए अगला देखते हैं। हुक्कू पत्र संदर्भित करता है, तो हुक्कू पत्र यह भूमि शीर्षक विलेख को संदर्भित करता है। ठीक है, श्री सप्तकोटेश्वर मंदिर निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो श्री सप्तकोटेश्वर मंदिर ये गोवा राज्य में स्थित है या गोवा में स्थित है। हाल ही में मोरापी ज्वालामुखी विस्फोट कहाँ हुआ? तो मोरापी ज्वालामुखी विस्फोट ये इंडोनेशिया में हुआ है। महत्वपूर्ण और उभरती प्रौद्योगिकियों के लिए पहल किसके द्वारा शुरू की गई है? तो यह भारत और यूएसए के द्वारा शुरू की गई है। ठीक है, महत्वपूर्ण और उभरती प्रौद्योगिकियों के लिए पहल किसके द्वारा शुरू की गई? तो भारत और यूएसए के द्वारा। निम्नलिखित में से किस उद्यान का नाम अमृत उद्यान रखा गया है? तो मुगल गार्डन का। ध्यान रखिएगा दोस्तों, भारत सरकार ने हाल ही में राष्ट्रपति भवन के मुगल गार्डन का नाम बदलकर अमृत उद्यान कर दिया है। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। भारतीय वन्यजीव संस्थान की स्थापना की गई थी, तो भारतीय वन्यजीव संस्थान की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ बयासी में की गई थी। ठीक है, इसकी स्थापना यह संस्थान कहाँ स्थित है? तो देहरादून के उत्तराखंड में स्थित है। तो भारतीय वन्यजीव संस्थान देहरादून में स्थित है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ बयासी में की गई थी। भारतीय फिल्म के किस गीत ने सर्वश्रेष्ठ मूल गीत के लिए गोल्डन ग्लोब पुरस्कार 2023 जीता है? तो यह नाटू नाटू ने। क्वासिक क्रिस्टल के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? क्वासिक क्रिस्टल के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है उसे बताना है। तो देखिए क्वासिक क्रिस्टल की बात करें दोस्तों तो यह क्वासिक क्रिस्टल में परमाणु एक पैनल में व्यवस्थित होते हैं जो एक निश्चित दोहराव वाला पैनल होता है। तो यह कथन गलत है, क्योंकि क्वासिक क्रिस्टल में परमाणु एक पैनल में व्यवस्थित होते तो हैं, लेकिन इसमें परमाणुओं का दोहराव यादृच्छिक अंतराल पर होता है, न कि एक निश्चित अंतराल पर। ठीक है, इसलिए यह कथन गलत है। इसमें पूछा है कौन सही नहीं है, तो इसका राइट ऑप्शन डी सही है। ठीक है, वहीं क्वासिक क्वासिक क्रिस्टल के संदर्भ में बात करें तो वे आकर्षक पदार्थ हैं जिनमें विशेषताओं का एक अनूठा संयोजन है। इनका उपयोग नॉन स्टिक फ्राइंग पैन के निर्माण में किया जाता है। यह प्राकृतिक क्वासी क्रिस्टल वर्ष 2009 में रूस में खातिरका उल्का पिंड में खोजा गया था। ठीक है, ये सभी क्वासिक क्रिस्टल से संदर्भित हैं। चलिए अगला देखते हैं। लवणी जल के मगरमच्छों की आयुसीएन स्थिति क्या है? तो इसकी स्थिति संकट मुक्त है। ठीक है, लवणी जल के मगरमच्छों की आयुसीएन स्थिति संकट मुक्त है। चलिए अगला देखते हैं। निम्नलिखित में से किस संस्थान ने भारत में business and human rights professionals का एक नया कैडर शुरू किया है? तो यह Indian Institute of Corporation Affairs ने। ठीक है, Indian Institute of Corporation Affairs ने business and human rights professional का एक नया कैडर शुरू किया गया है किया है। इसका उद्देश्य है भारत में सभी कारपोरेट वित्तीय रिपोर्टिंग की गुणवत्ता में लगातार सुधार करना है। ठीक है, अगला देखते हैं। भारत और सिंगापुर के बीच आयोजित संयुक्त सैन्य अभ्यास है। तो कौन सा सैन्य अभ्यास है जो भारत और सिंगापुर के बीच आयोजित हुआ है? तो यह बोल्ड कुरुक्षेत्र है। बोल्ड कुरुक्षेत्र का तेरहवां संस्करण भारत की मेजबानी में किया गया है। इसका आयोजन जोधपुर में किया गया, इसे ध्यान रखिएगा। चलिए अगला देखते हैं। लसिका फाइलेरिया किस परजीवी के संक्रमण से होता है? तो लसिका फाइलेरिया ये नेमाटो नेमाटो परजीवी के संक्रमण से होता है। गढ़ नगाई उत्सव निम्नलिखित में से किस राज्य में मनाया जाता है? तो गढ़ गढ़ नगाई उत्सव ये मणिपुर में, ठीक है, मणिपुर में मनाया जाता है। पीएम डिवाइस योजना किसके आ, किसके विकास के लिए शुरू की गई है? तो पीएम डिवाइस योजना ये पूर्वोत्तर क्षेत्र के विकास के लिए शुरू की गई है। एरिथ्रिट्रोल एरिथ्रिटोल के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो पहला कथन दिया गया है कि यह लोकप्रिय रूप से एक कृत्रिम शर्करा स्वीटनर के रूप में प्रयोग किया जाता है, तो बिल्कुल सही है। इसमें लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स होता है, तो ये भी कथन सही, ये भी कथन सही है। इसका राइट ऑप्शन बी सही हो जाएगा। ठीक है, एरिथ्रिटोल की बात करें दोस्तों तो एरिथ्रिटोल यह एक प्रकार का चीनी मादक पेय है जिसका उपयोग आमतौर पर खाद्य पदार्थों और पेय पदार्थों में चीनी के विकल्प के रूप में किया जाता है। ठीक है, वैश्विक समुद्र स्तर में वृद्धि और प्रभाव पर रिपोर्ट जारी की जाती है, तो किसके द्वारा यह रिपोर्ट जारी की जाती है? तो विश्व मौसम विज्ञान संगठन के द्वारा, ठीक है। मार्गम कली किस धर्म की कला है? तो यह ईसाई धर्म की कला है। निम्नलिखित में से किस वर्ष में पेट्रोलियम योजना और विश्लेषण प्रकोष्ठ बनाया गया था? तो यह 2002 में बनाया गया था, ठीक है। कदन्न के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? पहला कथन है कि संयुक्त राष्ट्र महासभा ने वर्ष 2023 को अंतर्राष्ट्रीय कदन वर्ष घोषित किया है, तो बिल्कुल सही है। भारत दुनिया में कदन का सबसे बड़ा उत्पादक है, तो ये भी कथन सही है। इसका राइट ऑप्शन बी सही हो जाएगा। गंभीर और बाण गंगा नदी निम्नलिखित में से किस राष्ट्रीय उद्यान से होकर गुजरती है? तो यह केवला केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान से होकर गुजरती है। केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान ये राजस्थान में स्थित है। यह एक आर्द्रभूमि और पक्षी अभ्यारण्य है, ठीक है। टी प्लस वन अर्थात trade place one, trade plus one होगा। ट्रेड प्लस वन निपटान के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो पहला कथन है कि इसका अर्थ है बाजार व्यापार संबंधी निपटान, तो यह बिल्कुल सही है। और यह केवल नेशनल स्टॉक एक्सचेंज से संबंधित है, तो यह केवल नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के साथ नहीं, यह नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के साथ साथ बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज से भी संबंधित है, इसलिए दूसरा कथन गलत हो जाएगा। इसका राइट ऑप्शन ए सही होगा, केवल कथन एक सही है, ठीक है। आइए अगला देखते हैं। भारत के निम्नलिखित राज्यों को स्वर्ण अयस्क भंडार के आधार पर अवरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। भारत के स्वर्ण अयस्क भंडार के विषय में देखेंगे तो स्वर्ण अयस्कों का सबसे बड़ा भंडार बिहार में स्थित है, ठीक है। तो पहले नंबर पे बिहार हो जाएगा, दूसरे स्थान पे राजस्थान आता है, तीसरे स्थान पे कर्नाटक और चौथे स्थान पे पश्चिम बंगाल हो जाएगा। तो इसलिए इसके क्रम को देखेंगे तो इसका सही राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा, ठीक है। यहाँ ध्यान रखिएगा दोस्तों, भारत में स्वर्ण अयस्कों का सबसे बड़ा भंडार बिहार में स्थित है, ठीक है, इसे ध्यान रखिएगा। चलिए अगला देखते हैं। निम्नलिखित में से किस संगठन ने लिंक्स यू टू सिस्टम का निर्माण किया है, जो एक स्वदेश निर्मित नौसैनिक गन फायर कंट्रोल सिस्टम है? तो किसके द्वारा इसका विकास किया गया है? तो भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड के द्वारा, ठीक है। भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड के द्वारा लिंक्स यू टू सिस्टम का निर्माण किया गया है, जो एक स्वदेशी निर्मित नौसैनिक गन फायर कंट्रोल सिस्टम है, ठीक है। आइए अगला देखते हैं। सरोजनी नायडू के विषय में। सरोजनी नायडू के संदर्भ निम्नलिखित कथनों में कौन सा कथन सही है? पहला कथन दिया गया है कि उनके जन्मदिन को राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में मनाया जाता है, तो बिल्कुल सही है। वह भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली भारतीय महिला अध्यक्ष थी, ये भी कथन सही है। इसका राइट ऑप्शन बी सही हो जाएगा, ठीक है। भारतीय खेल प्राधिकरण ने खेलो इंडिया गेम्स सर्टिफिकेट्स को निम्नलिखित में से किस ऐप के साथ एकीकृत किया है? तो यह डिजिटली डिजी, डिजी लॉकर के साथ, ठीक है। भारतीय खेल प्राधिकरण ने खेलो इंडिया गेम्स सर्टिफिकेट को डिजी लॉकर ऐप के साथ एकीकृत किया है, ठीक है। परिसीमन आयोग, आइए देखते हैं परिसीमन आयोग के विषय में। परिसीमन आयोग का गठन किया जाता है तो किसके द्वारा परिसीमन आयोग का गठन किया जाता है? तो राष्ट्रपति के द्वारा, ठीक है। निम्नलिखित में से किस आईआईटी ने 30 सेकंड में दूध में मिलावट का पता लगाने के लिए पॉकेट फ्रेंडली डिवाइस विकसित किया है? तो यह आईआईटी मद्रास ने, आईआईटी मद्रास के द्वारा 30 सेकंड में दूध में मिलावट का पता लगाने के लिए पॉकेट फ्रेंडली डिवाइस विकसित किया है, ठीक है। निम्नलिखित में से किस, किसे श्वेत स्वर्ण अर्थात व्हाइट गोल्ड के नाम से जाना जाता है? तो लिथियम को, लिथियम को श्वेत स्वर्ण अर्थात व्हाइट गोल्ड के नाम से जाना जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा फाइव जी प्रौद्योगिकी को लागू करने वाला प्रथम आकांक्षी जिला बन गया है? तो यह विदिशा, मध्य प्रदेश का विदिशा जिला फाइव जी प्रौद्योगिकी को लागू करने वाला प्रथम आकांक्षी जिला बन गया है। शहरी अवसंरचना विकास कोष को प्रबंधित किया जाता है तो किसके द्वारा प्रबंधित किया जाता है? तो राष्ट्रीय आवास बैंक के द्वारा, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय जैव प्रौद्योगिकी संसाधन सम्मेलन और अंतर्राष्ट्रीय जैव संसाधन सम्मेलन और पारंपरिक औषध औषध शास्त्र कांग्रेस 2022 का आयोजन किस शहर में किया गया? तो इसका आयोजन इम्फाल में किया गया है, ठीक है। ऑपरेशन सद्भावना का संबंध है तो ऑपरेशन सद्भावना का संबंध लद्दाख में बच्चों के लिए कल्याणकारी गतिविधियों से है। भारतीय मानक ब्यूरो को लागू किया गया था तो भारतीय मानक ब्यूरो को 1986 में लागू किया गया था। निम्नलिखित में से किस शहरी स्थानीय निकाय को वाटर प्लस प्रमाणन प्राप्त हुआ है? तो तिरुपति को, आंध्र प्रदेश के तिरुपति को शहरी स्थानीय निकाय को वाटर प्लस प्रमाण प्रमाणन प्राप्त हुआ है। किस संगठन ने महिला व्यवसाय और कानून सूचकांक जारी किया है? तो यह विश्व बैंक ने, विश्व बैंक के द्वारा महिला व्यवसाय और कानून सूचकांक जारी किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस मनाया जाता है तो कब मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस? तो यह 21 फरवरी को मनाया जाता है। बी I N D अर्थात broadcasting infrastructure and network development योजना का आरंभ निम्नलिखित में से किस मंत्रालय द्वारा किया गया है? तो यह सूचना और प्रौद्योगिकी मंत्रालय के द्वारा किया गया है। स्ट्रीट लाइटिंग नेशनल प्रोग्राम के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो देखिए, स्ट्रीट लाइटिंग प्रोग्राम के विषय में देखा जाए तो इसे एनर्जी एफिशिएंसी सर्विसेज लिमिटेड द्वारा कार्यान्वित किया जाता है, तो बिल्कुल सही है। इसका लक्ष्य पूरे देश में दो करोड़ एलईडी स्ट्रीट लाइट लगाने का है, तो यह कथन गलत हो जाएगा क्योंकि स्वैच्छिक कार्यक्रम होने के कारण स्ट्रीट लाइटिंग नेशनल प्रोग्राम के लिए कोई विशेष लक्ष्य निर्धारित नहीं किया गया है, ठीक है, इसलिए यह कथन गलत है। तो इसमें केवल कथन एक सही है। चलिए अगला देखते हैं। भद्राचलम मंदिर निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो भद्राचलम मंदिर यह किस राज्य में स्थित है? तो यह तेलंगाना में स्थित है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। सी-, सिकुला सुरंग के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? यह लद्दाख के सीमावर्ती क्षेत्रों को सभी मौसम में संपर्क प्रदान करेगा, तो यह बिल्कुल सही है। यह विश्व की दूसरी सबसे ऊंची सुरंग है। तो देखिए सिकुला सुरंग विश्व की दूसरी नहीं, विश्व की सबसे ऊंची सुरंग है, इसलिए यह कथन गलत हो जाएगा, ठीक है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, सिकुला सुरंग ये विश्व की सबसे ऊंची सुरंग है, दूसरी नहीं होगा, सबसे ऊंची सुरंग होगा, इसलिए इसमें केवल कथन एक सही है, इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा। हाल ही में भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण ने निम्नलिखित में से किस चावल के लिए पहचान मानक निर्दिष्ट किए हैं? तो बासमती चावल के लिए, ठीक है, बासमती चावल के लिए भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण ने पहचान मानक निर्दिष्ट किए हैं, ठीक है। राष्ट्रीय खनिज विकास निगम का ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो राष्ट्रीय खनिज विकास निगम का ब्रांड एम्बेसडर निखत जरीन है। भारत के किस राज्य एवं केंद्रशासित प्रदेश ने अर्थ आवर 2023 के दौरान दो सौ उन्यासी मेगावाट बिजली की बचत की है? तो यह नई दिल्ली ने की है, ठीक है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, अर्थ आवर डे मार्च के अंतिम शनिवार को मनाया जाता है। इस बार 2023 के अर्थ आवर डे की थीम है इन्वेस्ट इन आवर प्लेनेट, ठीक है, इसे ध्यान रखिएगा। अगला देखते हैं, अल्मा टेलीस्कोप स्थित है, तो अल्मा टेलीस्कोप यह चिली में स्थित है, ठीक है। आइए अगला देखते हैं, कालाजार रोग के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? कालाजार रोग की बात करें तो यह 2007 वर्ष 2007 से 2022 के मध्य भारत में कालाजार के मामलों में अट्ठानवे दशमलव सात प्रतिशत की वृद्धि हुई है, तो वृद्धि नहीं हुई है, गिरावट आई है, ठीक है। कालाजार के मामले में भारत में 2007 से 2022 के मध्य अट्ठानवे दशमलव सात प्रतिशत की गिरावट दर्ज की गई है, न कि वृद्धि, इसलिए पहला कथन गलत हो जाएगा। इससे बिस्लर लिस्मैनियोसिस या ब्लैक फीवर या दमदम फीवर के नाम से भी जाना जाता है, तो यह बिल्कुल सही है। इसका राइट ऑप्शन सी सही हो जाएगा, केवल कथन दो सही है। उत्तर प्रदेश के किस जिले में पशु प्रदर्शनी और कृषि मेले का आयोजन किया गया था? तो इसका आयोजन मुजफ्फरनगर में किया गया था, ठीक है। उत्तर प्रदेश में पशु मेले, पशु प्रदर्शनी और कृषि मेले का आयोजन मुजफ्फरनगर में किया गया था। भारतीय वन जीव दिवस 2023 की थीम क्या थी? तो इसकी थीम वन जीव संरक्षण के लिए साझेदारी थी, ठीक है। आइए अगला देखते हैं, पैंगोलिन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? यहाँ पैंगोलिन के संदर्भ में सही कथन जो नहीं है उसे बताना है। आइए देखते हैं। यह रात्रिचर स्तनधारी और चींटियों तथा दीमकों को खाते हैं, तो बिल्कुल सही है। यह स्वयं को रक्षा के लिए एक गेंद की भांति अपने शरीर को रोल कर लेती हैं, तो ये भी कथन सही है। इनके पास केराटिन से बनी शल्क होते हैं जो उनकी पूरे शरीर को ढकते हैं, तो ये भी कथन सही है। सभी पैंगोलिन प्रजातियों को लुप्त प्राय प्रजातियों में अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय अभिसमय परिशिष्ट थर्ड में सूचीबद्ध किया गया है, तो इसे परिसमय तीसरे में नहीं, परिसमय फर्स्ट अर्थात पहले में सूचीबद्ध किया गया है, इसलिए यह कथन गलत हो जाएगा। इसमें पूछ रहा है कौन सा सही नहीं है, तो इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। समुद्री स्पंज के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? समुद्री स्पंज के विषय में कौन सा कथन सही नहीं है? तो देखिए इसमें यह पौधों की प्रजातियां हैं, तो देखिए समुद्री स्पंज पौधों की प्रजातियां नहीं हैं, यह घने कंकाल वाले साधारण जलीय जीव हैं, ठीक है। इसलिए इसमें पूछा है कौन सा कथन सही नहीं है, तो इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा, ठीक है। समुद्री स्पंज ये एक घने कंकाल वाले साधारण जलीय जीव हैं, न कि पौधे, ठीक। वहीं समुद्री स्पंज के विषय में देखें तो यह अपेक्षाकृत बुनियादी बहुकोशिकीय वाले जीव हैं, इनके पास ऊतक या अंग नहीं है और इन्हें अकशेरुकी के रूप में वर्गीकृत किया जाता है। ये सभी इससे संदर्भित हैं। चलिए अगला देखते हैं। स्वायत्त पहल निम्नलिखित में से किस मंत्रालय द्वारा आरंभ की गई थी? तो स्वायत्त पहल यह वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के द्वारा शुरू की गई थी, ठीक है। सरकारी स्वायत्त की बात करें तो सरकारी ई मार्केट प्लेस पर स्टार्टअप महिलाओं और युवाओं को ई लेन देन के माध्यम से लाभ को बढ़ावा देने की एक पहल है, ठीक है। अगला है, आकाश आयुध प्रणाली के उत्पादन के लिए किस कंपनी ने रक्षा मंत्रालय के साथ समझौता किया है? तो यह भारत डायनामिक्स डायनामिक्स लिमिटेड ने, ठीक है, भारत डायनामिक लिमिटेड ने आकाश आयुध प्रणाली के साथ उत्पादन आया आकाश आयुध प्रणाली के उत्पादन के लिए रक्षा मंत्रालय के साथ समझौता किया है। आकाश की बात करें दोस्तों तो आकाश सुभेद्य क्षेत्रों और बिंदुओं को हव, हवाई हमले से बचाने के लिए एक छोटी दूरी की सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल प्रणाली है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। नास्ट्रो खाते के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो नास्ट्रो खाते के संदर्भ में देखा जाए तो यह एक बैंक खाता है जो एक बैंक एक विदेशी बैंक के पास रखता है, तो बिल्कुल सही है। नास्ट्रो एक लैटिन शब्द है जिसका अर्थ हमारा है, ये भी कथन सही है, इसका राइट ऑप्शन बी सही हो जाएगा, ठीक है।
ड्रेजिंग हटाने की प्रक्रिया है, तो ड्रेजिंग अवसाद हटाने की प्रक्रिया है, ठीक है। ड्रेजिंग की बात करें तो यह एक जलाशय के तल पर जमा अवसाद जैसे रेत, बजरी और गाद को हटाने की प्रक्रिया है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। हॉलमार्क विशिष्ट पहचान संख्या के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? पहला कथन है कि यह आठ अंकों का अक्षर अक्षरांकी अल्फा न्यूमेरिक कोड है, तो यह आठ अंकों का नहीं है, ये छः अंकों की, ठीक है, छः अंकों की अक्षरांकी अल्फा न्यूमेरिक कोड है, इसलिए पहला कथन गलत हो जाएगा। यह उपभोक्ता बीआईएस अर्थात भारतीय मानक ब्यूरो केयर ऐप का उपयोग करके हॉलमार्क वाले सोने के आभूषणों की जांच और प्रामाणिकता करता है, तो यह बिल्कुल सही है। इसका राइट ऑप्शन सी सही हो जाएगा, केवल कथन दो सही है। चलिए अगला देखते हैं। भारत का पहला सार्वजनिक परिवहन रोपवे किस शहर में बनाया जाएगा? तो यह वाराणसी शहर में बनाया जाएगा। ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर के बारे में निम्नलिखित कथनों में कौन सा कथन सही है? तो देखिए, पहला कथन दिया गया है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार एएसडी अर्थात ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर सौ बच्चों में से एक को प्रभावित करता है, तो यह बिल्कुल सही है। आर्टमीज से पीड़ित लोग कला, संगीत, लेखन जैसे क्षेत्रों में उत्कृष्ट कौशल दिखाते हैं, तो यह भी कथन सही है। इलाज से यह ठीक हो जाता है, तो इलाज से यह ठीक नहीं होता है, इसलिए यह कथन गलत हो जाएगा। विश्व आर्टिज्म जागरूकता दिवस तीन अप्रैल को मनाया जाता है, तो तीन अप्रैल को नहीं दो अप्रैल को मनाया जाता है, इसलिए ये भी कथन गलत है। तो इसमें सही कथन देखना है तो इसका पहला और दूसरा कथन सही है, इसका राइट ऑप्शन बी सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। आईयूसीएन रेड लिस्ट के तहत भारतीय स्कीमर्स को किसके रूप में सूचीबद्ध किया गया है? तो भारतीय स्कीमर्स को संकटग्रस्त रूप में सूचीबद्ध किया गया है, ठीक है। आइए प्रश्न संख्या 106 देखते हैं। 106 नंबर प्रश्न दिया गया है कि किस संस्था ने हर पेमेंट डिजिटल मिशन शुरू किया है? तो यह भारतीय रिजर्व बैंक ने शुरू किया है, ठीक है। उत्तर प्रदेश गौरव सम्मान के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो इस पुरस्कार की शुरुआत संस्कृत विभाग उत्तर प्रदेश द्वारा शुरू किया गया है, तो बिल्कुल सही है। इस सम्मान के लिए नामांकित व्यक्ति उत्तर प्रदेश का मूल निवासी होना चाहिए, तो ये भी कथन सही है। इसका राइट ऑप्शन बी सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। मिलिट्री में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जिम्मेदार उप, उपयोग 2023 कहाँ आयोजित किया गया था? तो यह नीदरलैंड में, ठीक है। सेना में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जिम्मेदार उपयोग पर दुनिया का पहला अंतर्राष्ट्रीय शिखर सम्मेलन हेग, नीदरलैंड के हेग में आयोजित किया गया था। चलिए अगला देखते हैं। सूची एक को सूची दो सम्मिलित करना है। यहाँ पे साड़ी और उसके राज्य क्षेत्र को बताना है। पैठानी साड़ी ये महाराष्ट्र का है, पैठानी साड़ी ये महाराष्ट्र का है। कसाऊ, कसाऊ साड़ी केरल का है और बंधनी ये गुजरात का है और मुंगा साड़ी ये असम का है। इसके क्रम को देखेंगे तो इसका राइट ऑप्शन बी सही हो जाएगा, ठीक है।
निम्नलिखित में से किस संस्था ने सोशल स्टॉक एक्सचेंज स्थापित करने के लिए सेबी से अनुमोदन प्राप्त किया है? तो यह नेशनल स्टॉक एक्सचेंज ने, ध्यान रखिएगा, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज ने सोशल स्टॉक एक्सचेंज स्थापित करने के लिए सेबी से अनुमोदन प्राप्त किया है। उत्तर प्रदेश सरकार निम्नलिखित में से किस शहर में ग्रीनफील्ड टाउनशिप स्थापित करने जा रही है? तो यह अयोध्या में, ठीक है, उत्तर प्रदेश अयोध्या शहर में ग्रीनफील्ड टाउनशिप स्थापित करने जा रही है। मार्कोनी पुरस्कार 2023 किसे, किसने जीता है? तो मार्कोनी पुरस्कार 2023 यह हरि बालकृष्णन ने जीता है। अगला देखते हैं, कांस पत्थर निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो कांस पत्थर ये महाराष्ट्र में स्थित है। भारत ने निम्नलिखित में से किस संस्था के साथ प्रधानमंत्री आयुष्मान भारत स्वास्थ्य अवसंरचना मिशन के लिए एक ऋण समझौता पर हस्ताक्षर किया है? तो यह विश्व बैंक के साथ, ठीक है। देश का पहला स्पाइनल इंजरी रिहेबिलिटेशन सेंटर कहाँ खोला गया है? तो यह बीएचयू ट्रामा सेंटर में। देश का पहला spinal injury rehabilitation centre BHU trauma centre में खोला गया है। लौड़ी के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो यह महाराष्ट्र का लोक नृत्य है, तो बिल्कुल सही है। 18वीं शताब्दी में पेशवा काल में इसे लोकप्रियता मिली, तो ये भी कथन सही है। इसका दोनों कथन सही है, इसका राइट ऑप्शन बी सही हो जाएगा। डॉप्सन यूनिट का प्रयोग सांद्रता मापने के लिए किया जाता है, तो डॉप्सन यूनिट का प्रयोग ओजोन की सांद्रता मापने के लिए किया जाता है। निम्नलिखित में से किस राष्ट्रीय उद्यान को राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान के नाम से जाना जाता है? तो किस राष्ट्रीय उद्यान को राजीव गांधी उद्यान के नाम से जाना जाता है? तो नारहोल, नारहोल राष्ट्रीय उद्यान को राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान के नाम से जाना जाता है। नारहोल राष्ट्रीय उद्यान ये कहाँ पे स्थित है? तो कर्नाटक में, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, उत्तर प्रदेश के कितने जिले मध्य प्रदेश के साथ सीमा साझा करते हैं? तो उत्तर प्रदेश के कुल 11 जिले मध्य प्रदेश के साथ सीमा साझा करते हैं। ये 11 जिले कौन-कौन से हैं? तो इसमें आगरा, इटावा, जालौन, झांसी, ललितपुर, महोबा, बांदा, चित्रकूट, प्रयागराज, मिर्जापुर और सोनभद्र हैं। ये 11 जिले उत्तर प्रदेश के, उत्तर प्रदेश के ये 11 जिले मध्य प्रदेश के सीमा के साथ साझा करते हैं। आइए अगला देखते हैं, अगस्त कुंडम चोटी अवस्थित है, तो यह कहाँ पे अवस्थित है? तो ये पश्चिमी घाट में अवस्थित है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा स्मार्ट कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य है? तो स्मार्ट कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य आयुर्वेदिक कॉलेजों और अस्पतालों के माध्यम से वैज्ञानिक अनुसंधान को बढ़ावा देना है, ठीक है। मार्च में जी ट्वेंटी विदेश मंत्री की बैठक आयोजित की गई थी, तो इसकी बैठक कहाँ पे आयोजित की गई थी? तो नई दिल्ली में, ठीक है। जी ट्वेंटी की विदेश मंत्रियों की बैठक नई दिल्ली में आयोजित की गई थी। उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस शहर को चूड़ियों का शहर कहा जाता है? तो फिरोजाबाद को।
ओमार्गस खानदेश हाल ही में खोजा गया था, यह एक है, तो यह एक भृंग प्रजाति है। ओमार्गस खानदेश की बात करें तो फॉरेंसिक स्पाइस के लिए भृंग महत्वपूर्ण है क्योंकि यह किसी जानवर या इंसान की मौत के समय का पता लगाने में मदद करता है। ठीक है, ओमार्गस खानदेश क्या है? तो एक भृंग प्रजाति है। निम्नलिखित में से कौन घरेलू व्यवस्थित रूप से महत्वपूर्ण बैंक है? तो देखिए, भारतीय स्टेट बैंक, आईसीआईसीआई बैंक और एचडीएफसी बैंक, ये तीनों बैंक घरेलू व्यवस्थित रूप से महत्वपूर्ण बैंक हैं। इसका राइट ऑप्शन सी सही हो जाएगा। किस शहर ने शंघाई सहयोग संगठन के सर्वोच्च न्यायालयों के मुख्य न्यायाधीश की बैठक की मेजबानी की है? तो यह इसकी मेजबानी नई दिल्ली, ठीक है, नई दिल्ली में शंघाई सहयोग संगठन के सर्वोच्च न्यायालयों के मुख्य न्यायाधीशों की बैठक आयोजित की गई है। ठीक है, आइए अगला देखते हैं। काल पुरुष क्रांतिकारी वीर सावरकर पुस्तक के लेखक कौन थे, कौन है? तो काल पुरुष क्रांतिकारी वीर सावरकर पुस्तक के लेखक जयवर्धन जेपी हैं। भारत द्वारा ऑपरेशन दोस्त निम्नलिखित में से किस देश के लिए शुरू किया गया था? तो ऑपरेशन दोस्त यह तुर्की के लिए शुरू किया गया था, तुर्की के लिए। ठीक है, तुर्की का नाम बदल के इस समय तुर्की हो गया है, इसे ध्यान रखिएगा। चलिए, निम्नलिखित में से किस राज्य ने जल जीवन मिशन के तहत 75 लाख नल कनेक्शनों को पार कर लिया है? तो यह उत्तर प्रदेश ने, उत्तर प्रदेश ने जल जीवन मिशन के तहत 75 लाख नल कनेक्शनों को पार कर लिया है। निम्नलिखित में से किस केंद्रीय मंत्रालय ने लर्न यो, लीन योजना, यहाँ लीन योजना शुरू की है? तो यह सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय ने लीन योजना सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय ने शुरू की है। आइए अगला देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? यहाँ जो सुमेलित नहीं है उसे बताना है। यहाँ पे उत्तर प्रदेश के सभी झील दिए गए हैं। आइए देखते हैं। मोती झील कानपुर में स्थित है, तो बिल्कुल सही है। चित्तौड़ झील बहराइच में, बरुआ सागर झील ये उन्नाव में नहीं होगा, ये झांसी में स्थित है। ठीक है, बरुआ सागर झील ये झांसी में स्थित है, न कि उन्नाव में। ठीक है, और रामगढ़ ताल झील गोरखपुर में स्थित है, ये सुमेलित है। तो इसमें पूछा है जो सुमेलित नहीं है, तो इसका राइट ऑप्शन सी हो जाएगा। शिकागो, शिकागो अभिसमय किससे संबंधित है? तो शिका, शिकागो अभिसमय ये नागरिक उड्डयन से संबंधित है। ठीक है, पांच लर्निंग सेंटर उत्तर प्रदेश में कहाँ स्थापित होंगे? तो ये बरेली मंडल में। ठीक है, पांच लर्निंग सेंटर अर्थात शिक्षण केंद्र ये बरेली मंडल में स्थापित होंगे। नस्ल भेदभाव के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। तो नस्ल भेदभाव के उन्मूलन के लिए 21 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है।
आइए प्रश्न संख्या 135 देखते हैं। उत्तर प्रदेश की भौगोलिक स्थिति के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आइए देखते हैं। तराई हल्की ढाल वाला क्षेत्र जहां धाराएं पारगम तलछर तलछट में गायब हो जाती हैं, तो यह गलत हो जाएगा। वहीं भावर क्षेत्र दलदल घने जंगल और घास के मैदान से बना है, तो ये भी कथन गलत हो जाएगा। देखिए दोस्तों, यहाँ पे ध्यान रखिएगा, तराई क्षेत्र की बात करें, तराई क्षेत्र ये दलदल घने जंगल और घास के मैदान से बना है। वहीं भावर क्षेत्र की बात करेंगे तो भावर क्षेत्र ये हल्की ढाल वाला क्षेत्र है जहां धाराएं पारगम तलछर में गायब हो जाती हैं। ये दोनों का स्टेटमेंट अदला बदली हो गया है, मतलब बदल दिया गया है, इसी ऑप्शन में ही दिया गया है, तो इसलिए ये दोनों कथन गलत हो जाएगा। इसलिए इसे ध्यान रखिएगा, तराई क्षेत्र दलदल घने जंगल और घास के मैदान से बना हुआ है, जबकि भावर क्षेत्र हल्की ढाल वाले क्षेत्र हैं जहां धाराएं पारगम तलछर में गायब हो जाती हैं, तलछट में गायब हो जाती हैं। वहीं विंध्य श्रृंखला की बात करें तो विंध्य श्रृंखला ढक्कन प्रायद्वीप की आर्द्रभूमि का एक हिस्सा है, ये बिल्कुल सुमेलित है। और बांगर प्राचीन जलोढ़ मृदा है, ये भी सुमेलित हैं। तो इसमें सही ऑप्शन देखेंगे तो इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा। ठीक है। केंद्रीय बजट 2023-24 में मिष्टी योजना की घोषणा की गई है। यह संबंधित है, मिष्टी योजना किससे संबंधित है? मैंग्रोव वृक्षारोपण से। ठीक है। उत्तर प्रदेश की प्रथम खेल नीति 2023 के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? उत्तर प्रदेश के खेल नीति की बात करें तो इसके तहत हर स्कूल में खेल, शारीरिक शिक्षा या योग के लिए 40 मिनट समय निर्धारित किया गया जाएगा, तो यह बिल्कुल सही है। सरकार खिलाड़ियों को आर्थिक मदद देगी, ये भी कथन सही है। इसका राइट ऑप्शन बी सही हो जाएगा। सियांग उनिंग महोत्सव भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? तो सियांग उनिंग महोत्सव भारत के यह अरुणाचल प्रदेश में मनाया जाता है। धमेक स्तूप के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। यह कुशीनगर में स्थित है, तो धमेक स्तूप कुशीनगर में नहीं, यह सारनाथ में स्थित है। धमेक स्तूप कहाँ पे स्थित है? सारनाथ, वाराणसी में स्थित है, इसलिए पहला कथन गलत हो जाएगा। यह वह स्थान है जहाँ भगवान बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया था, तो यह बिल्कुल सही है। ठीक है, केवल कथन दो सही होगा। ठीक, आइए अगला देखते हैं। हड़ताल का अधिकार है, तो हड़ताल का अधिकार एक कानूनी अधिकार है। ठीक है, हड़ताल का अधिकार एक कानूनी अधिकार है, जबकि विरोध का अधिकार आर्टिकल 19 के तहत ये एक मौलिक अधिकार है, इसे ध्यान रखिएगा दोस्तों। विरोध का अधिकार की बात करें, विरोध का अधिकार आर्टिकल 19 के अनुसार एक मौलिक अधिकार है, इसे ध्यान रखिएगा, जबकि हड़ताल का अधिकार एक कानूनी अधिकार है। ठीक है, चलिए, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद की बीज प्रसंस्करण और भंडारण सुविधा का उद्घाटन किया गया है, तो इसका उद्घाटन झांसी में किया गया है। ठीक है, आइए अगला देखते हैं। समाचार प्रसारण और डिजिटल मानक प्राधिकरण के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? पहला कथन दिया गया है कि यह सूचना और प्रसारण मंत्रालय के अधीन एक स्वतंत्र निकाय है, तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, समाचार प्रसारण और डिजिटल मानक प्राधिकरण ये न्यूज ब्रॉडकास्टिंग ब्रॉडकास्टर्स एंड डिजिटल एसोसिएशन द्वारा स्थापित एक स्वतंत्र निकाय है, न कि सूचना और प्रसारण मंत्रालय के तहत। यह पूरी तरह से इसके सदस्यों द्वारा वित्त पोषित है, तो यह बिल्कुल सही है। ठीक है, केवल कथन दो सही हो जाएगा। अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा स्मारक आगरा में स्थित है? तो आगरा में देखिए शशि महल, शीश महल, मेहराब, मेहताब बाग और इत्माउद्दौला का मकबरा, ये सभी आगरा में स्थित हैं। जबकि नूरी, रूमी दरवाज़ा की बात करें, रूमी दरवाज़ा लखनऊ में स्थित है। ठीक है, निम्नलिखित में से किस वर्ष राष्ट्रीय विज्ञान संग्रहालय परिषद की स्थापना की गई थी? तो राष्ट्रीय विज्ञान परिषद की स्थापना 1978 में की गई थी। ठीक है, आइए अगला देखते हैं। संस्कृत सीखने के लिए ऑनलाइन गेम ऐप है, तो कौन सा ऐप है? तो शास्त्रार्थ है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसे ध्यान रखिएगा दोस्तों। संस्कृत सीखने के लिए ऑनलाइन गेम ऐप शास्त्रार्थ है। ठीक है, विश्व एनजीओ दिवस मनाया जाता है, तो यह विश्व एनजीओ दिवस 27 फरवरी को मनाया जाता है। मिर्जापुर गुफा चित्रकला के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? यह चित्र विंध्याचल की गुफाओं में पाए जाते हैं। तो देखिए मिर्जापुर की बात करें, गुफा की बात करें, तो यह चित्र विंध्याचल की गुफाओं में पाए जाते हैं, बिल्कुल सही है। यह मध्य पाषाण काल का है, तो ये भी कथन सही है। और पुरुषों के चित्र और शिकार के दृश्य प्रमुखता से चित्रित किए गए हैं, ये भी कथन सही है। इन गुफा चित्रों की खोज का श्रेय डॉक्टर विष्णु वाकधर को जाता है, तो यह कथन गलत हो जाएगा कि मिर्जापुर गुफा चित्रकला के खोज का श्रेय आर्चीबाल्ड कार्लाइल को जाता है, न कि डॉक्टर विष्णु वाडकर को जाता है। ठीक है, इसमें पूछा है कौन सुमेलित नहीं, तो इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय खनिज अन्वेषण ट्रस्ट के बारे में सही है? तो देखिए इसका गठन खान और खनिज विकास और विनिमय अधिनियम 2015 के तहत किया गया था, यह कथन बिल्कुल सही है। ठीक है, छतर मंजिल भवन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो छतर मंजिल भवन की बात करें तो इसे नवाब सुजाउद शहादत अली खां के खान ने बनवाया था, तो बिल्कुल सही है, इसे नवाब शहादत अली खान ने बनवाया था। और इस भवन का उपयोग अवध की बेगमों के निवास के लिए किया जाता था, तो ये भी कथन सही है, इसका राइट ऑप्शन बी सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला और अंतिम प्रश्न देखते हैं इस टेस्ट सीरीज का। एडेनो वायरस के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? एडेनो वायरस के बारे में देखा जाए तो ये डबल स्ट्रैंडेड रैखिक आरएनए वायरस है, तो ये आरएनए वायरस नहीं है, ये एक डीएनए वायरस है। क्या है? डीएनए वायरस है। ठीक है, तो इसलिए पहला कथन गलत हो जाएगा। इसे टीके बनाने के लिए प्राथमिकता दी जाती है, यह बिल्कुल सही है। रेबीज टीका एक एडेनो वायरस टीका है, तो ये भी कथन सही है। और ये वे ब्रोंकाइटिस, निमोनिया, दस्त, जुकाम जैसे लक्षण पैदा कर सकते हैं, तो ये भी कथन सही है। इसमें पूछा है कौन कथन सही नहीं है, तो इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए दोस्तों इसी प्रश्न के साथ हम लोग टेस्ट नंबर 14 के सभी प्रश्नों को कंप्लीट कर लिए हैं।
आप सभी को ये वीडियो कैसा लगा, आप सभी अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा दोस्तों। साथ ही में चैनल पर नए हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। और चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।